करते हैं। तो बच्चों देखिए सबसे पहले हमारा आता है रस। अब रस में ट्रिक क्या है इसको समझिए। रस में एक स्टूडेंट शब्द आता है जिसका नाम है बच्चों अस्थाई भाव, ठीक है। अब सोच रहे होंगे अस्थाई भाव क्या है, यही इसका ट्रिक है बच्चों, अस्थाई भाव, ठीक है। रस का अस्थाई भाव होता है, जैसे कई रस तो होते हैं। अब देखिए बच्चों रस जैसे हास्य रस, करुण रस, ठीक है। तो हास्य रस का अस्थाई भाव क्या होता है बच्चों? हास्य रस का अस्थाई भाव होता है हास, ठीक है। यही इसकी ट्रिक है, अभी मैं आपको बताऊंगा डेफिनेशन कैसे आपको इससे बनाना है। दूसरा देखिए बच्चों करुण रस का अस्थाई भाव होता है बच्चों शोक, ठीक है। और भी अगर आप रस के अस्थाई भाव जानना चाहते हैं तो उनको भी मैं आपको बता देता हूं बच्चों। अब श्रृंगार रस का अस्थाई भाव होता है रति, ठीक है। इनका भी आप डेफिनेशन इसी प्रकार लिख सकते हैं जैसे मैं अभी ट्रिक से बताऊंगा आपको। दूसरा बच्चों वीर रस का उत्साह, शांत रस का निर्वेद, ठीक है। तो देखिए कैसे आपको अस्थाई भाव से ट्रिक बनाना है, देखिए मैं आपको सिंपल बताने जा रहा हूं। तो देखिए अस्थाई हम रस में दो रस यहां पर डिक्लेयर करेंगे एग्जाम्पल के साथ। सबसे पहला रस आता है हास्य रस, ठीक है। तो हास्य रस को पहले हम डिस्कस कर लेते हैं बच्चों। तो हास्य रस का डेफिनेशन मैंने लिखा है, उदाहरण मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो देखिए बच्चों हास्य रस का डेफिनेशन क्या होता है, देखिए कैसे बनाना है आपको डेफिनेशन ट्रिक से, ठीक है। और ये आपको पूरे नंबर देगा। देखिए हास्य रस का स्थायी भाव हास है, मैंने आपको अभी ऊपर बताया डेफिनेशन में, आप यही लिखिए, ठीक है। जब हास नामक अस्थाई भाव विभाव, अनुभाव और संचारी भावों से संयोग करता है तो हास्य रस कहलाता है। देखिए डेफिनेशन आपका बन गया, ठीक है। ऐसे आपको अगर आप करुण रस का लिख रहे हैं तो करुण रस का स्थायी भाव शोक है। जब शोक नामक हास के स्थान पर शोक कर दीजिएगा, ठीक है, नामक अस्थायी भाव विभाव, अनुभाव और संचारी भावों से संयोग करता है तो क्या होता है, करुण रस का निर्माण होता है, ठीक है। अब अगर बच्चों आपको वीर रस लिखना हो तो आप ऐसे डेफिनेशन बना सकते हैं, वीर रस का स्थायी भाव उत्साह है, जब उत्साह नामक अस्थायी भाव, ऐसे आप लोग लिख सकते हैं, ठीक है। तो बच्चों पहले हम डिस्कस करेंगे हास्य रस के बारे में, ठीक है। तो इसका डेफिनेशन आप लोगों को समझ में आया, आप किसी भी डेफिनेशन को ऐसे बना सकते हैं, यही इसकी ट्रिक है। किसके जरिए, संचार यानी कि अस्थायी भाव के नाम से, ठीक है। जैसे यहाँ पर हास नामक अस्थायी भाव विभाव से संयोग करेगा, ठीक है। तो ऐसे आप लोग एक डेफिनेशन के जरिए सभी का ट्रिक समझ सकते हैं। अब बच्चों हास्य रस का एग्जाम्पल चलिए हम देखते हैं क्या है। तो स्टूडेंट इससे एग्जाम्पल देखिए क्या है, नाना वाहन नाना वेशा बिहसे स्यों समाज निज देखा, को मुखहीन विपुल मुख काहू, बिन पद कर को बहु पद बाहू, ठीक है। इस एग्जाम्पल को आप लिख सकते हैं हास्य रस में, अगर आपको और भी एग्जाम्पल्स पता है तो उनको लिख सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका हास्य रस क्लियर हो जाता है। तो आपको ध्यान देना है ट्रिक को कि अस्थायी भाव के नाम से आप ट्रिक बना सकते हैं कि हास्य रस का अस्थायी भाव हास है, जब हास नामक अस्थायी भाव विभाव अनुभव और संचारी भावों से संयोग करता है तो हास्य रस कहलाता है। ऐसे आप लोग शोक भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये है बच्चों इसका एग्जाम्पल, आप लोग नोट कर लीजिएगा इसको अच्छे से कि नाना वाहन नाना वेशा विहसे शिव समाज ने देखा, को मुखहीन विपुल मुख काहू, बिन पद कर को बहुपद बाहु, ठीक है। आप लोग इसको दस बार अगर अच्छे से पढ़ लेते हैं तो आपको आसानी से याद हो जाएगा। बच्चों आप लोग अगर चाहे तो स्पष्टीकरण भी लिख सकते हैं, ठीक है। वैसे तो आपका डेफिनेशन से और उदाहरण से एक एक नंबर यानी कि दो नंबर दे दिया जाता है, लेकिन आप थोड़ा सा इसके बारे में स्पष्टीकरण भी लिख सकते हैं। मैं यहाँ पर लिखूंगा नहीं, आपको बता देता हूं क्या है बच्चों। यहाँ पर शिव विवाह के समय की पंक्तियां ये हैं, ठीक है, हास्यमय है। इन उदाहरण में अस्थायी भाव हास का आलंबन जो है शिव समाज है और आश्रय शिव है, ठीक है। ऐसे आप लोग लिख सकते हैं, उद्दीपन, विचित्र वेशभूषा, तो आप लोग स्पष्टीकरण में ऐसे ही लिख सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों, हम लोग अब देखते हैं Karun ras को, ठीक है। उसके बाद हम देखेंगे अलंकार, फिर थोड़ा सा जो आपका छंद है, ठीक है, सभी को हम इस वीडियो में देखेंगे। तो बच्चों दूसरा रस हमारा आता है Karun ras. अब देखिए Karun ras भी वैसे लगभग लिखा है। Karun ras का अस्थायी भाव शोक है। पहले आप डेफिनेशन में अस्थायी भाव लिख दिया कीजिए, जैसे मैंने लिखा है, ठीक है, कि Karun ras का अस्थायी भाव शोक है। जब शोक नामक अस्थायी भाव विभव, अनुभव और संचारी भाव से संयोग करता है तब Karun ras की उत्पत्ति होती है, ठीक है। सिंपल है, आप लोगों को केवल यहां पर शोक कर दिया गया है हास्य के जगह पर, ठीक है। आप किसी भी रस का ऐसे डेफिनेशन लिख सकते हैं। अब बच्चों बात आती है उदाहरण की, समझ में आया, ट्रिक आया, ऐसे समझिए। देखिए बच्चों उदाहरण जो है इसका वो हम लिख लेते हैं। उदाहरण लिखते हैं क्यों छलक, तो आप लोग मेरे साथ लिखिएगा, रहा दुख मेरा, रहा दुख मेरा, ठीक है, उषा के, उषा के मृदु पलकों में, पलकों में, ठीक है। आप लोग ऐसे बच्चों लिखिएगा। आप लोग और भी अगर जानते हैं एग्जाम्पल तो उसको भी लिख सक-, लिख सकते हैं, कोई जरूरी नहीं है यहाँ पर, ठीक है, कि आप यही लिखिए, जो आपको अच्छा लगे, जो आपको अच्छे से समझ में आ रहा हो, ठीक है। कि हाँ उलझ रहा सुख मेरा, सुख मेरा संध्या के, संध्या के की घन अलकों में, ठीक है। अब बच्चों आप लोग हमसे भी अच्छा लिखने की कोशिश कीजिएगा, हमें तो तेज लिखना था, ठीक है, मैंने लिख दिया आप लोगों के लिए। अब देखिए बच्चों इसका उदाहरण है, क्यों छलक रहा दुख मेरा उषा के मृदु पलकों में, हाँ उलझ रहा सुख मेरा संध्या की घन अलकों में। आप लोग थोड़ा भाव से इसको दो चार बार दस बार पढ़ेंगे, आपको उदाहरण स्पष्ट रूप से आ जाएगा। डेफिनेशन का तो मैंने ट्रिक भी बता दिया है, ठीक है, किसी भी का आपके डेफिनेशन लिख सकते हैं। यहाँ पर भी आप स्पष्टीकरण लिख सकते हैं, मैं थोड़ा सा आपको बोल देता हूं, आप लोग लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, ठीक है। स्पष्टीकरण तो आप लोग, मैं बोल रहा हूं, आप लोग चाहें तो लिख सकते हैं, ठीक है, वैसे आपको नंबर दे दिया जाएगा। तो देखिए बच्चों Karun ras के स्पष्टीकरण में आपको क्या लिखना है कि इस पद में कवि ने अपनी प्रेयसी के विरह में रुदन का वर्णन किया है, ठीक है। इसमें कवि के हृदय का शोक अस्थायी भाव है, यहाँ प्रियतम आलंबन है और प्रेमी आश्रय है। कवि के हृदय के उद्गार अनुभाव है, अंधकार रूपी के पास तथा संध्या उद्दीपन है, ठीक है। आप ऐसे लिख सकते हैं स्पष्टीकरण को, ठीक है। वैसे तो आप इन दोनों को आसानी से समझ गए होंगे।